ये दुख, ये दर्द, ये गम, जो भी है, बस तेरे अंदर है, तु खोद के बनाए पिंजरे से बाहर निकल कर देख, तू भी अपने आप में एक सिक अंदर है, घरवालों ने तुम्हें नाम दिया है, अब पहचान तुम्हें अपने दम पर बनानी है, जिन्दगी में कभ गरीब फैमिली से ही विलोग करते हैं, लेकिन हर गरीब परिवार से विलोग करने वाले लोग महा नहीं बन पाते, क्यों? क्योंकि वो अपना समय का सही उपियोग नहीं करते, सिर्फ बहाने और खुद के एमोसंस में उलज कर रह जाते हैं, देखो अमीर और गरीब के करने लगोगे जो एक सफल और महान लोग करते हैं देखो टोपर्स की आदते होती है भले ही वो कम पढ़ें लेकिन रोज पढ़ते हैं याद रखना सपने अधूरे रह जाते हैं उनके जो अपनी महनत में कटोती करते हैं देखो पढ़ना भी तुमें है लरना भी तुमें है लराई खुद से है ये बात समझना भी तुमें है। अरे वो मंजिल भी सर जुका देगी जब दमदार तेरी तयारी होगी। मुठी में होगा तेरा मुकदर जब किताबों संग तेरी यारी होगी। मुकाबला ऐसा करो कि अगर हार भी जाओ तो उसकी जीत से जादा तुम्हारी हार के चर्चे हो। कभी कभी कुछ जीतने के लिए कुछ हारना पड़ता है और हार कर जीतने वाले को ही बाजीगर कहते हैं। जिन्दगी के इस रण में खोधी कृष्ण और खोधी अर्जुन बनना पड़ता है। रोज अपना ही सार्थी बनकर जीवन की महाभारत से लरना पड़ता है। भगवान सरी कृष्ण की एक लाइन है। यह महतु नहीं रखता कि तुम्हारा अतीत कितना कठिन है। क्योंकि तुम हमेशा दोबारा सुरुआत कर सकते हो। किताबे और माबाप की बाते जिन्दगी में कभी धोखा नहीं देती। देखो हार और जीत ये तो परिनाम है। लेकिन कोशिस करना हमारा काम। सफलता जितनी आसान दिखती है उतनी आसान नहीं होती। सफलता पाने के लिए जो इसकी कीमत है तुम्हे उसे चुकाने ही पड़ेगी। देखो नाम एक दिन में नहीं बनता। लेकिन अगर मन में हो हिमत, खुद में विश्वास और मेहनत करने की चाहत हो तो एक नएक दिन जरूर बनता है।